हांटेड बस बंद कर जब देखो तब उल्टी बाते ही करती है अरे कुछ देर रुक जाना कुछ ना कुछ मिली जाएगा लेकिन काफी देर तक इंदजार करने के बाद भी उन्हें कोई बस नहीं मिलती धीरे धीरे समय के साथ साथ सड़क पर चलने वाली गाड़ियों का दिखना भी बंद हो जाता है अरे ये दिख अब तु सड़क पर एक भी गाड़ी नहीं दिख रही दूर दूर तक गाड़ी और किसी इंसान का नामों निशान नहीं है एक काम करते हैं वापस अपने ओफिस चलते हैं हम दोनों आज रात वही गुजार लेंगी देख तुझे अच्छी तरह पता है दस बज़े के बाद चौकिदार ओफिस के में गेट पर ताला लगा कर अपने घर चला जाता है ओफिस जाने का कोई फाइदा नहीं है इस सुनसान सड़कुतिक मुझे बहुत खबराट हो रही है एक काम करना उसी चौकिदार की घर चलते हैं वो भी तो परिवार वाला है हम बे फिक्र होकर आज रात उसके घर पर रुख सकते हैं अरे बागल चौकिदार दस बाई दस की खोली में रहता है उसकी चार बच्चे हैं वो हमें अपने घर में कौन सी जगा दिगा अब तुना यह बिकार की बाते बन कर और चुपचाप खड़ी रहे शायद कोई लिफ्ट ही मिल जाए फिर काफी दीर इंतजार करने के बाद आखिर कार एक नीले रंग की बस उनके सामने आकर रुपती है बस का दर्वाजा खोल कंड़क्टर उन दोनों से कहता है कहिए कहां जाना है आप दोनों को देखिए मेरी पूरी बस खाली पड़ी है मैं आप दोनों को आपकी ठिकाने पर छोड़ दूँगा इतना कहकर कंड़क्टर मुँ में भरे पान की पिछकारी सडक पर दे मारता है निकिता लोगों का कहना है कि कुछ महिने पहली इसी तरह अंधेरी रात में एक नीली बस के अंदर कुछ बदमाशों ने एक जवान लड़की की हत्या करती थी इस बस का रंग भी नीला है कहीं ये वही बस तो नहीं कंड़क्टर शीला की बात सुन लेता है और मुस्कुराते हुए कहता है देखिए मेम साब उस घटना के बारे में मैंने भी सुना है माना कि उस बस का रंग और मेरी बस का रंग एक है लेकिन दुनिया में निले रंग की एक ही बस तो नहीं है न, ये तो सिर्फ एक इतिफाक है, देखिए हमारी बस में एक मेम साहब पहले से ही बैठी है, चाहे तो अब देख लीजिए निकिता गर्दन उठा कर देखती है, तो बस के पीछे वाले हिस्से में एक लड़की कंबल उड़े बैठी हुई थी, सही तो बोल रहा है बहिया, बस में पहले से एक लड़की बैठी है, चला हम भी बैठ जाते हैं, वैसे भी बहुत देर हो गई है अरे ठेर जाना निकिता, मुझे डर लग रहा है अरे तुझी इतना ही डर लग रहा है, तो तू यहीं खड़ी रहे, मैं तो चली अरे तुम मुझे छोड़कर कहा जा रही है, मैं भी चलती हूँ दोनों बस में जाकर बैट जाती है, देखते ही देखते ड्राइवर बस को तीज रफ्तार में चलाना शुरू कर देता है, तभी शीला के नजर पीछे वाले सीट पर अकेली बैठी लड़की पर पड़ती है, उस लड़की की लाल आखे और उसका आधा जला हुआ चेहरा अरी छोड़ ना कोन का ऐसा दिखता है, मुझे इन सब बातों में कोई दिल्चस्पी नहीं है, मैं थोड़ी देर जपकी लेना चाहती हूँ, इसलिए अब तू अपनी बढ़ बढ़ बंद कर, प्लीज, बेफिक्र निकिता अपनी आखे बंद करके बैठ जाती है, दूसरी और बस जंगल के रास्ते में पहुची है, चारों तरफ गना अंदेरा, और साथ ही जंगल में माजूद जंगली जानवरों की डरावनी आवाजे, शीला को और भी ज्यादा डराये जा रही थी, थोड़ी ही देर में बस एक बरगत के बेड़ के पास से गुसरती है, तब य अचानक बरगत की डाल पर बैठी एक बिल्ली कोट कर, खिरकी के रास्ते शीला की गोट में आग उती है, शीला के चिल्लाने की वज़े से निकिता की आग खुल जाती है, और वो भी घबरा कर इधर उधर देखने लगती है, तब ही पीछे वाली सीट पर बैठी लड़की उठकर शीला की पास आती है, और बिना कुछ कहे उस बिल्ली को शीला की गोट से उठा, उसे सहनाते हुए अपनी गोट में लेकर वापस अपनी सीट पर जाकर बैठ जाती है, अरे शीला तो तो बहुत ही डर पोक है, जरा जरा सी बात पर उचल पड़ती है, मैं कल से अकेल फिर सोजाती है, पर तभी अचानक एक जटके से ब्रेक लगा कर ड्राइवर बस को रोकता है, शीला खिरके से बाहर जाक कर देखती है, तो उसे सडक के किनारे एक काला आदमी खड़ा दिखाए देता है, उसकी बड़ी बड़ी डाड़ी और अजीब से कपड़े देखकर शीला को घपराट होने लगी, क्या हुआ ड्राइवर भीया, आपने बस क्यों रोक दी, अरे वो देखो, वहाँ, वो सडक के किनारे एक आदमी खड़ा है, उसी के लिए मैंने बस रुकवाई है, शीला निकिता को धका देकर नीन से जगाती है, अरे अब क्या हुआ, वो द तरह निकिता भी उस आदमी को देख कर थोड़ा डरने लगती है, कंडक्टर, क्या तुम उस आदमी को बस में चड़ाने वाले हो, उससे देख कर हमें डर लग रहा है, उससे बस में मत चड़ाओ, अरे डरने की कोई बात नहीं है मिम साब, ये आदमी जंगल के पीछे वाल इसे ड्राइवर के बगल में बिठा देता हूँ, ओ अच्छा, चीक है, फिर कंडक्टर का इशारा पाते ही, वो आदमी बस में सवार हो जाता है, ड्राइवर दुबारा एक्सलेटर पर जोर देकर बस को आके बढ़ाता है, थोड़ी ही देर में बस एक घाटी पर चड़ती है, बस के एक तरफ गहरी और डरावनी खाई थी, पर ड्राइवर को इस बात से कोई फर्क पड़ता नजर नहीं आ रहा था, वो लगातार बस की रफतार बढ़ा कर बस चलता जा रहा था, ड्राइवर भीया, आप देखते नहीं क्या बगल में इतनी गहरी खाई है, बस की रफतार लगातर बढ़ाए जा रहे हो, थोड़ा धीरे चलाओ न, अरे मेम साब, कबराने की कोई बात नहीं है, ये तो मेरा रोस का काम है, मैं तो यहाँ इसी रफतार से बस चलता हूँ, अब बेफिक्र होकर अपनी सीट पर बैठ जाईए, आपको कुछ नहीं होगा, ड् इस पार उसे कहीं कोई दिखाई नहीं देता, अरे अब क्या हुआ, तुमने बस क्यों रोक दी, यहाँ तो दोर दोर तक कोई भी नहीं दिखाई दी रहा, ड्राइवर उसकी बाद का कोई जवाब नहीं देता, पर कंड़क्टर बोल पड़ता है, ये हमारी पेवरेट जग इतना कहते ही कंड़क्टर, सीट के नीचे रखी एक शराब की बोल निकालता है, अरे ये सब क्या है, तुम्हारे बस में सवारी बैठी है, उन्हें घर पहुंच आने की जगह तुम यहाँ सड़क के बीच में बस रोक कर शराब पियोगे, बस में लड़कियों के बैठी कंड़क्टर कोई जवाब नहीं देता, और मुस्कराते हुए शराब पीने लगता है, तबी ड्राइवर और दूसरा आदमी भी कंड़क्टर के साथ मिलकर शराब पीने लगते हैं, निकिता, मुझे इन तीनों की इरादे कुछ ठीक नहीं लगते, हमने इस बस में बैठ कर बहुत बड़ी भूल करती, दुगा ब्रामत, मैं हमेश अपने पर्स में छोटा सा चाकू रखती हूँ, उसके रहते ये तीनों हमारा कुछ नहीं बिगार पाएंगे, देखो गज्जो भाईया, हमारी बस में इस समय तीन जवान लड़कियां बैठी हैं, कहो, कहो सबसे प प्रोग्रम फिट करेंगे, ठीक है, जैसी तुम्हारी बर्जी, अब वो आदमी पीछे वाली सीट पर बैठी लड़की के पास पहुच कर, उसका हाथ पकड़ लेता है, लेकिन तभी अचानक उस लड़की की आँखे ज़रूरत से ज्यादा बड़ी और लाल होने लगती है उसका चहरा गुसे से लाल और उसके मूँ से नुकिले दाथ दिखने लगते हैं, अरे, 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 ये क्या, ये लड़की अचानक इतनी खतरनाक कैसे बन रही है, इतने में वो लड़की उस आदमी को उठा कर वहीं सीट पर पटक देती है, मुझे राठ लगाएगा, ते होश उड़ जाते हैं, इतने में ड्राइवर अपनी जान बचाने के लिए तुरंट बस से बाहर कूच जाता है, पर तभी बस के पीछे की तरफ से तेजी से आ रहा एक ट्रक, उसे कुचल कर चला जाता है, एकी बल में अपने दोनों साथियों की मौत देख, अब कंड़क् रे कौन हो तुम और तुम इतनी भयानक कैसे बन गई? अब वो लड़की गुसे में घुराते हुए कंड़क्टर का गला पकड़ लेती है, इतनी जल्दी मुझे बूल गए, कुछ महीनों पहले तुम तिनों ने बड़ी बेरे में से मेरी हत्या की थी, और फिर शहर बाग गए, कई दिनों से मैं तुम तिनों के इंतिजार में पटक रही थी, आज जाकर मेरा बदला पूरा होगा, अब तु भी अपने साथियों के तरह जहन्नम पहुच जाएगा, अब वो लड़की कंड़क्टर को उठा कर, बस के पास मौजूद खाई में फैकती थी है, कंड़क्टर एक बड़े पत्थर से जाटकराता है और उसकी भी मृत्वी हो जाती है, दूसरी तरफ, ये सारा नजारा देख शीला और निकिता भी होश हो जाती है, अगली सुबा, जब उन दोनों को होश आता है, तो वो अपने आपको एक सरकारी अस्पताल में पाती है, झाल में अस्पताल के सारे आता है, झाल में अस्पताल है, चूसरी पाती है, बड़े बड़े हो जगली सारा भी मृत्वी पाती है, लंगे ये संग।